हमारे देश के जो हालात हैं, जो नफरत के बीज बोए जा रहे हैं, इसमें सबसे बड़ा जो योगदान है इन दलाल मीडियाओं का है। गोदी में तो खुलेआम कहता हूँ दलाल हैं।
मोदी पर दबाव बनाने के लिए मैं उसको बताता हूँ क्यों। narendra modi के फेवर में बोलना, हर एजेंडे को जो हिंदू मुस्लिम के नाम से लड़ाए या सांप्रदायिक माहौल ख़राब करे, तो मुझे लगता है कि कांग्रेस ने ये जो पहल की है ये बहुत अच्छी पहल की है। इससे हम narendra modi की योजनाओं पर अंकुश लगा सकते हैं।
पाँच किलो राशन दे करके आप लॉलीपॉप दे रहे हो, लोगों के रोजगार आपने छीन लिया, कारोबार आपने छीन लिया। आप लखनऊ के पूरे मुल्क के आप व्यापारी, बड़े व्यापारी से पूछिए उनके बिजनेस के क्या हालात हैं।
मोदी जी बोलते हैं कि हम तो फकीर हैं, झोला उठा के चले जाएंगे। हम लोग अब इस बार दो हज़ार चौबीस में वो बिल्कुल जाने वाले हैं, झोला उठा के बिल्कुल भागने वाले हैं यहाँ से, उनका जमाना जब्त हो जाएगा। और अगली बार दो हज़ार चौबीस में इनका uttar pradesh में सरकार नहीं बनेगी,
क्योंकि अब बीजेपी की तो अर्थी बन चुकी, जनता इतनी परेशान है। गाँव में आकर जाओ तुम ना, जो रोड बनी हुई थी सब टूटी पड़ी है। अमित शाह के लड़के पर ठेका है, और जब वो कोई दूसरी पार्टी आएगी चौबीस के बाद तो देख लेना इतनी बड़ा घोटाला निकलेगा।
देखिए, भाजपा वाले बिल्कुल बौखलाए हुए हैं, इनको बस किसी तरीके से दो हज़ार चौबीस को कैप्चर कर लेना है और ये इनसे हो नहीं पाएगा।
भारतीय जनता पार्टी केवल गुमराह करती है, नौजवानों के लिए रोजगार नहीं है, हमारी बहन मा, माताओं के लिए नौकरियां नहीं हैं, बस केवल
जो मीडिया पे दिखाते हैं, न्यूज़ चैनल्स पे दिखाते हैं, उसके बारे में आप क्या सोचते हैं?
उसके बारे में ये तो झूठ बोलते हैं, सरासर मालूम है कि सबको कि झूठ बोलते हैं।
गांधी जी जब घेरते हैं narendra modi जी को, हमारे आदरणीय प्रधानमंत्री जी को जब घेरते हैं तो दर्द सबसे ज़्यादा गोदी मीडिया को होता है। उस उनके नेताओं को, उनके मंत्रियों को दर्द बाद में होता है, पहले दर्द गोदी मीडिया को होता है। उछल के वो आ जाते हैं उनका फेवर करने के लिए।
नमस्कार, मैं हूं हयात अब्बास और आप देख रहे हैं four P M news network. और आखिरकार इंडिया गठबंधन ने गोदी मीडिया के कुछ एंकर्स हैं जिनका बहिष्कार कर दिया है, साफ तौर पे मना कर दिया है कि ना ही अब इंडिया गठबंधन का कोई नेता, कोई प्रवक्ता ना ही तो उनसे बात करेगा, ना ही उन्हें बाइट देगा, ना इंटरव्यू देगा। तो आम जनता के बीच है, हम लोगों से पूछेंगे जिस तरह से इंडिया गठबंधन ने ये फैसला लिया है, क्या ये सही फैसला है?
हाँ बेटा, बिल्कुल सही फैसला है, क्योंकि अब बीजेपी की तो अर्थी बन चुकी, जनता इतनी परेशान है। गाँव में आकर जाओ तुम ना, जो रोड बनी हुई थी सब टूटी पड़ी है। अमित शाह के लड़के पर ठेका है, और जब वो कोई दूसरी पार्टी आएगी चौबीस के बाद तो देख लेना इतनी बड़ा घोटाला निकलेगा।
हाँ, एंकर्स की बात कर रही हूँ, गोदी एंकर्स की बात कर रही हूँ। जिस तरह से इंडिया गठबंधन ने बहिष्कार किया है, अब वो किसी भी जो गोदी मीडिया है उसके एंकर को ना बाइट देंगे ना इंटरव्यू देंगे, तो इसको कैसे देखते हैं?
देखिए, भाजपा वाले बिल्कुल बौखलाए हुए हैं, इनको बस किसी तरीके से दो हज़ार चौबीस को कैप्चर कर लेना है और ये इनसे हो नहीं पाएगा, क्योंकि जनता जागरूक हो चुकी है, जनता जागरूक हो चुकी है, बहन बेटियां जागरूक हो चुकी है, माँ बहनें जागरूक हो चुकी है, किसान जागरूक हो चुका है।
गोदी एंकर्स को लेकर है, गोदी एंकर्स को लेकर उस पर भी बात करेंगे, लेकिन जिस तरह से इंडिया गठबंधन ने बहिष्कार किया एंकर्स का, तो क्या इस तरह से बहिष्कार करने चाहिए था? उधर रूबिका लियाकत जैसे बड़े एंकर्स ये भी बोल रहे हैं कि ये हमारे सवालों से डर गए।
देखिए, ऐसा है कि देश का चौथा स्तंभ मीडिया है, ये नेता नहीं है जो बहिष्कार कर रहे हैं। इनको अपने में सुधार लाना चाहिए, लड़ना चाहिए, भिड़ना चाहिए, सब कुछ काम करना चाहिए।
नहीं, आप मेरा सवाल समझे नहीं सर, आप मेरा सवाल नहीं समझे। इंडिया गठबंधन के सारे नेताओं ने एक करके गोदी मीडिया के एंकर्स का बहिष्कार किया है,
गोदी मीडिया न्यायालय सिद्ध करेगा कि गोदी मीडिया है कि कौन मीडिया है। मीडिया देश का चौथा स्तंभ है। मीडिया का बहिष्कार करना देश का बहिष्कार करना है, यह चाहे विपक्ष हो चाहे पक्ष हो।
क्या, क्या मानते हैं आप इसे?
हाँ, बिल्कुल सही कह रहे हैं, बिल्कुल सही कह रहे हैं। ये बड़े हैं, वरिष्ठ हैं, जो बोल रहे हैं बहुत सही बोल रहे हैं, इनका समर्थन हम करते हैं।
लड़ाई लड़ना है तो मैदान में आके लड़ें। और दूसरी बात जहां तक ये है कि जातिगत धर्मगत आधार पर ना तो मोदी अब जीत पाएंगे और ना ना भविष्य में जीतेंगे। अब बात समझिएगा। और दूसरी बात यह है, अब इनका मोदी जी का उम्र समय संन्यास का समय आ चुका है, इनको अब तत्काल पद पद छोड़ देना चाहिए।
मेरा यही सवाल है, जिस तरह से गोदी मीडिया के एंकर्स को बहिष्कार किया है इंडिया गठबंधन ने, तो क्या ये सही किया है?
बिल्कुल बिल्कुल सही किया। देखिए, हमारे देश के जो हालात हैं, जो नफ़रत के बीज बोए जा रहे हैं, इसमें सबसे बड़ा जो योगदान है इन दलाल मीडियाओं का है। गोदी, मैं तो खुलेआम कहता हूँ दलाल हैं। और और मैं तो ये कहता हूँ, अपने देश इतना खूबसूरत मुल्क था, दो हज़ार चौदह से पहले का मुल्क देखिए कितना खूबसूरत था, कितनी मोहब्बत थी। एक प्लेट में हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई सब खाते थे। आज भी वो माहौल है, लेकिन गोदी मीडिया ने ना इतना गंदगी फैला दी है, घर में टीवी देखने का मन नहीं करता कि टीवी खोल दी जाए। सिर्फ मुसलमानों के खिलाफ हिंदू भाइयों को ही दिखाया जाता है।
अच्छा सर, ये कह रही है रूबिका लियाकत जैसे बड़े रिपोर्टर्स कुछ लिख रहे हैं, ऐसा लिख रहे हैं कि भाई इंडिया गठबंधन के नेता घबरा गए उनके सवालों के जवाब से, इसलिए बहिष्कार कर।
अल्लाह, मैं रूबिका लियाकत को बड़ा मानता ही नहीं हूँ। बड़े हमारे लिए रवीश कुमार सर हैं, बड़े हमारे लिए अभिषार शर्मा जी हैं, पुण्य प्रसून वाजपेयी जी हमारे लिए बड़े हैं, हमारे लिए आरिफा खानम जी बड़ी हैं, हमारे लिए लखनऊ की लखनऊ की बेटी हमारी बहन प्रज्ञा मिश्रा जी हमारे लिए बड़ी हैं। वो जिसका आप नाम ले रही हैं, मैं तो उसका ज़ुबान से नाम लेना पसंद नहीं करता।
तो वो ऐसा लिख रही है भाई, रूबिका लियाकत ऐसा लिखती हैं कि ऐसे हम लोगों का जवाब देना नहीं चाह रहे हैं, हम लोगों के सवालों का सामना नहीं कर सकते, इसलिए बहिष्कार।
अब वो सब घबराए हुए हैं, जब से इंडिया विपक्ष गठबंधन बना हुआ है तब से घबराए हुए हैं। हम लोग भी आ, ये था कि भाजपा आएगी, कुछ नया होगा, कुछ अच्छा होगा, आज जब भाजपा के आने से नौ साल तो ऐसे गुजरे कि पूछिए नहीं।
तो नौ साल बेमिसाल तो गुजर गए।
आप गांव में जाके देखिए, खून के आंसू रो रहा है।
नौ साल आदमी खून के आंसू रोया बेटा।
आप गांव जाइए, गांव में हाल देखिए, लोगों के लोगों के घरों में
आइए ये देखिए, इस जवान से पूछिए।
एक एक
लोगों के घरों में खाने का नहीं है। और इन्होंने क्या किया है, पाँच किलो राशन दे करके आप लॉलीपॉप दे रहे हो। लोगों के रोजगार आपने छीन लिया, कारोबार आपने छीन लिया। आप लखनऊ के पूरे मुल्क के आप व्यापारी, बड़े व्यापारी से पूछिए उनके बिजनेस के क्या हालात हैं। आप जी एस टी साल में जी एस टी के नाम पे आप कितना पैसा इकट्ठा कर रहे हो। आप जी ट्वेंटी के नाम पे दिल्ली में आप जी ट्वेंटी होती है, चार हज़ार एक सौ दस करोड़ रुपये आप खर्च कर देते हो। आप आप अपना कैमरा और लेकर के चलिए मेरे साथ मेडिकल कॉलेज, देखिए देखिए पेशेंट की क्या हालात है। एडमिट होने के लिए उनके पास बेड नहीं है। आप आप तीन हज़ार करोड़ की आप आ, सरदार पटेल की मूर्तियाँ बनाते हो। आप वो पैसा आप, आप हॉस्पिटल्स बनाइए, आप कॉलेजेस बनाइए। आप क्या कर रहे हैं, पाँच किलो राशन दे करके आप लॉलीपॉप दे रहे हो। अब बेचारे हमारे सबसे बड़ी चीज़ क्या है कि गांव से
ये तो कह रहे हैं हमारे हमारे राज्य में एजुकेशन सिस्टम सबसे ज्यादा मजबूत हुआ,
सबसे घटिया हो गया, सबसे घटिया है एजुकेशन सिस्टम का।
आप ये देखिए एजुकेशन के बारे में इनसे पूछो बेटा इधर।
कोई कोई वही नहीं, एजुकेशन सिस्टम में पीछे हैं आप हैं। आप आप हेल्थ हेल्थ में जाइए, हेल्थ डिपार्टमेंट में भी आप सबसे पीछे हैं। करप्शन सबसे ऊपर है। और बेचारी हमारी महिलाओं के साथ क्या हो रहा तो सबको पता ही है। जो इस इस सरकार के खिलाफ जो बोलेगा उसके घर बुलडोजर चलेगा या वो जेल चला जाएगा, इसलिए कोई बोलता नहीं है। तब डर डरे बैठे हैं बड़े बड़े नेता, बड़े डरे।
पत्रकार महोदय नमस्कार, बहुत बहुत आपका बहुत बहुत धन्यवाद। कहने का मतलब है मोदी जी के केवल ये नफरत फैलाने के लिए बात करते हैं, हिंदू मुस्लिम करते हैं कि अगर ये इनसे काम के लिए पूछ लिया है कि नौ साल में कितने काम कराए, ये काम नहीं गिना पाएंगे। भारतीय जनता पार्टी केवल गुमराह करती है, नौजवानों के लिए रोजगार नहीं है, हमारी बहन मा, माताओं के लिए नौकरियां नहीं हैं, बस केवल
और जो मीडिया पे दिखाते हैं, न्यूज़ चैनल्स पे दिखाते हैं, उसके बारे में आप क्या सोचते
उसके बारे में ये तो झूठ बोलते हैं, सरासर मालूम है कि सबको कि झूठ बोलते हैं। मोदी जी बताते हैं, मीडिया तो बताते हैं ना कि पंद्रह करोड़ मिलेंगे, पंद्रह लाख आएंगे, किसके अकाउंट में आ रहा है? बेरोजगार बीकॉम बीएड एलएलबी करने वाला लड़का जॉब कर रहा है, हमारी बहनें नौ, नौकरियां कर रही हैं, बेरोजगार है सब। दाल की महंगाई देख लिए दो सौ अस्सी रुपये में जा रही है।
राहुल जी rahul gandhi जी जब घेरते हैं narendra modi जी को, हमारे आदरणीय प्रधानमंत्री जी को जब घेरते हैं तो दर्द सबसे ज़्यादा गोदी मीडिया को होता है। उस उनके नेताओं को, उनके मंत्रियों को दर्द बाद में होता है, पहले दर्द गोदी मीडिया को होता है। उछल के वो आ जाते हैं उनका फेवर करने के लिए। और पूरी तरीके से मीडिया को कैप्चर कर रखा है। हम लोग बिलीव नहीं करते हैं।
अभी आपको याद होगा कल ही मोदी ने कहा पचहत्तर करोड़ गैस कनेक्शन देंगे। याद है आपको दो हज़ार चौदह में क्या गैस का रेट था, जब इन्होंने फ्री गैस सिलेंडर बांटे थे, कहाँ पहुँचा दिया चार सौ से बारह सौ तक। अभी ये फिर पचहत्तर करोड़ दे रहे हैं गैस ना फ्री, तो क्या हम उम्मीद रखें कि दो ढाई हज़ार तक कब हमें गैस खरीदनी भी पड़ेगी? डेफिनेटली जब
हैं? है चाचा?
हाँ बिल्कुल ढाई हजार से कम सिलेंडर नहीं आएगा चौबीस के
दो ढाई हज़ार
मतलब दो सौ रुपया अभी कम किया है।
बाद। हाँ बिल्कुल नहीं किया।
दो सौ
हाँ ये तो
मैम चार सौ से चार सौ रुपए का सिलेंडर, तीन सौ चौरासी रुपए के सिलेंडर, तीन सौ चौरासी रुपए के सिलेंडर आप उठा के बारह सौ कर देते हैं।
ये तो चुनाव का माहौल है।
बारह सौ कर देते हैं, अभी आप फिर सिलेंडर देंगे, फिर बाईस सौ कर देंगे, दो हज़ार तक कर देंगे, ढाई हजार
आप आपने एकदम से साढ़े सात सौ रुपये बढ़ा दिए और आपने दो सौ रुपये घटाए, तो आप बता रहे हो मोदी ने दो सौ रुपये कम कर दिए
कम कर
तक कर देंगे।
मोदी जी ने, दो सौ रुपए कम कर दिया।
दे बेटा, ये ये चुनाव के लिए किए, चुनाव के लिए,
उन्होंने क्या एहसान किया है? उन्होंने कोई एहसान नहीं किया।
और सुनिए, दो सौ रुपये कम किए।
चुनाव के लिए,
आपको पता है ये जो
चुनाव के लिए किया।
छोटे फोन होते हैं, हैं की पैड वाले, की पैड वाले, वह ट्राली वाला चलाता है। आपको मालूम है उसका कितना? निन्यानवे रुपए का उसका पैकेज है, ये अट्ठाईस दिन का, उसको निन्यानवे दिन निन्यानवे रुपए में सिर्फ पंद्रह दिन का कर दिया गया। आपको दो सौ नहीं देगा तो हमें देगा, करोड़ों लूट लिए, हमें दे दिया पैसा।
मोदी जी बोलते हैं कि हम तो फकीर हैं, झोला उठा के चले जाएंगे। हम लोग अब इस बार दो हज़ार चौबीस में वो बिल्कुल जाने वाले हैं, झोला उठा के बिल्कुल भागने वाले हैं यहाँ से, उनका जमाना जब्त हो जाएगा। और अगली बार दो हज़ार चौबीस में इनका uttar pradesh में सरकार नहीं बनेगी।
सर, गोदी मीडिया की बात करूं, कुछ एंकर्स हैं जिनका बहिष्कार कर रहे हैं इंडिया गठबंधन, तो आप इसको कैसे देखते हैं? क्या बहिष्कार करना चाहिए था
नहीं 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 नहीं, बहिष्कार नहीं करना। जो भी है उनका मीडिया, उनका अपना काम हो, अपना काम करेंगे। हाँ, मीडिया का बहिष्कार नहीं होना चाहिए। और हाँ हाँ, कुछ मीडिया एंकर हैं जो भी कि दिखाते हैं गलत एंकर, जैसे हम नाम नहीं लेते, हम भी नाम नहीं लेना चाहेंगे, लेकिन है कुछ लोग हैं जो उनका बहिष्कार होना चाहिए।
कुछ मीडिया एंकर्स?
आप ये कह रही हैं मीडिया पर जो प्रतिबंध लगाया गया है, है?
मीडिया के कुछ एंकर्स, कुछ एंकर्स
कुछ कुछ एंकर्स पर, तो ये मेरे ख्याल लगता है कि बहुत अच्छा है मोदी पर दबाव बनाने के लिए। मैं उसको बताता हूँ क्यों। narendra modi के फेवर में बोलना, हर एजेंडे को जो हिंदू मुस्लिम के नाम से लड़ाए या सांप्रदायिक माहौल ख़राब करे, तो मुझे लगता है कि कांग्रेस ने ये जो पहल की है ये बहुत अच्छी पहल की है। इससे हम narendra modi की योजनाओं पर अंकुश लगा सकते हैं, उन पर शिकंजा कस सकते हैं। ये बहुत बढ़िया कदम है। इसमें किसी भी मीडिया वाले को थोड़ा सा धैर्य रखना चाहिए, सब कुछ नॉर्मल हो जाएगा। जब तक सोशल मीडिया भी है ही है, है ना।
मतलब आप ये कहते हैं कि कुछ एंकर्स थे जिनकी वजह से देश में लगातार नफरत फैल रही थी और उस नफरत को रोकने के लिए अगर इंडिया गठबंधन ने ये कदम उठाया है तो बेशक ये कदम बहुत अच्छा साबित होने वाला है। देश में शांति आएगी और एकता बनी रहेगी। कैमरा पर्सन सत्यनारायण के साथ मैं Hayat Abbas, four P M news network.